Bulandshahr में धर्मांतरण कर Avinash से Anees Ahmed बनने का मामला पुलिस जांच में झूठा पाया गया है। आज पुलिस ने Avinash को मीडिया के सामने पेश किया और Avinash ने षड्यंत्र की परत दर परत खोलते हुए कहा कि उसने धर्म परिवर्तन नहीं किया, बल्कि उसकी 8 बीघा जमीन को उसका चाचा हड़पना चाहता है, इसलिए धर्मांतरण जैसी अफवाह को हवा दी जा रही है। कुर्ता पजामा पहनने पर Avinash ने कहा कि वह मुस्लिम बाहुल इलाके में रहता है, इसीलिए उसका पहनावा मुस्लिमों जैसा है।
जी इसमें यह है, मैं जो है मुसलमान तो खैर मैं बनना नहीं चाहता, मैं हिंदू हूँ, हिंदू रहूँगा। और पहली बात, 8 बीघे हम पे खेती है, वो मेरा ताऊ मुझे मारपीट करता है तो मैं गुस्से में बाहर चला जाता हूँ। तो मेरे जो बड़ा वाला भाई है वो उन्हों की तरफ मिला हुआ है और मेरा ताऊ मेरी ज़मीन खाने के चक्कर में मुझे मारने को घूम रहा है। मैं उन्हों से मुझे खतरा, मैं उन्हों के पास नहीं रहना चाहता।
वहीं इस मुद्दे पर एसएसपी संतोष कुमार सिंह ने बताया कि धर्मांतरण के पीछे लोग षड्यंत्र रच रहे हैं। इस षड्यंत्र के पीछे कौन-कौन लोग हैं, उनकी जांच की जा रही है। एसएसपी का कहना है, धर्मांतरण का आरोप पूरी तरह झूठा है, विवाद जमीन को लेकर है।
देखिए, कल से ही एक प्रकरण सोशल मीडिया और मीडिया के कुछ चैनलों पे प्रसारित किया जा रहा था कि Avinash नाम के लड़के ने धर्मांतरण कर लिया है। जानकारी की गई तो पता चला कि वो जालंधर में अपनी रिश्तेदारी में है। वहां से हमारी पुलिस टीम उसको लेके आई है। इस संबंध में उसके ताऊ के द्वारा एक तहरीर दी गई थी, जिसके आधार पर अभियोग पंजीकृत किया गया है। इस लड़के के जब बयान लिए गए, पूछताछ की गई तो पूरी तरह से संपूर्ण घटना को नकार रहा है। इसका कहना है कि किसी भी रूप में न तो इसका धर्मांतरण हुआ है, न ही भविष्य में इसकी कोई योजना है, न तो किसी ने इसको प्रेरित किया है। इसके आरोप ये हैं कि इसके माता पिता दोनों मर गए हैं। इसका ताऊ इसकी संपत्ति जमीन जो पैतृक है उसे कब्जा करना चाहता है और कुछ ऐसे अराजक तत्वों के संपर्क में है कि जब ये ताऊ के उत्पीड़न से तंग होकर के कहीं चला जाता है तो वो लोग एक कहानी गढ़ करके कि धर्मांतरण कर लिया है और प्रचारित करते हैं। और इसका ये कहना है कि विशुद्ध रूप से इसकी संपत्ति कब्जा करने के उद्देश्य से इस तरह की अफवाह इसके ताऊ और उनके करीबी लोगों द्वारा फैलाई जा रही है। फिलहाल हम इस
Report, video desk, Newstrack.com।